नमस्कार दोस्तों मेरे चानल में आपका फिर से एक बार स्वागत है अगर आपके पास रियल्मी का स्मार्टफोन है और उस रियल्मी के स्मार्टफोन के अंदर रियल्मी युए का अपडेट है तो दोस्ता आपको पता होगा कि यह रेल्मी UA update के साथ साथ आपको एक के music level के लिए काफी शांदर feature मिल जाता है जिसका नाम है Dual Audio Mode या फिर Dual Audio Speaker System जो भी आप उसके अपर कह सकते हैं लेकर दोस्ता काई पीसरी लोगों यार मुझे comments किया था कि यह जो Dual Audio Mode का speaker का system में मतलग भी features है मेरे phone के अजरे आपर properly work नहीं करता है लेकर दोस्ता अगर आप उसके आपर properly enable करोगे तो आपर easily उसके आपर use कर सकते हैं तो दोस्तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बतने मालों कि किस प्रकार से Dual Audio Mode या फिर Dual Audio Speaker System के जो feature से किस प्रकार से Realme के किसी भी device में आपर properly use कर सकते हैं properly enable कर सकते हैं तो चले दोस्तो शूर करते हैं बिन दिरीक इस वीडियो को और फटफट से वीडियो को like कर दिजेंग आपके अगर आपके Realme phones के अंदर Realme UA का official update अपको देखने को मिल चुका है अपने phones के अंदर Dual Audio Mode को जो features आपको देखने को मुल जाएगा अगर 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 फोन के अंदर Color 6 का वर्जन है तो यह पर टेंशन मत लीजे बहुत हीज़े लब को ट्रिक का वीडियो नहीं तो यह पर Realme UI का प्रेट देखने को मल जागा आप आरांस अपनी फोन के अंदर Dual Audio Mode का फीजर को इस्तेमाल कर सकते हैं वेश्त दुस्ता कापी से लोग क्या करते कि आपर एरफोन को करेंट करते और एरफोन को करेंट करेंगे वाद यह पर सीधा जाते है Realme Lab के अंदर अंड Realme Lab के अंदर एपर देखने Dual Audio Mode के जो फीचर्स यह पर Enable करने की कोशिश करते हैं लिगने आपर Enable नहीं होता तो दोस्तों सबसे फिल आपको कहेंचे एक Wireless Air Phone, Wireless Air Buds नहीं तो Wireless Speaker चाहिए कौन सा भी हो जैसे कि मेरी पास एक Lamp पे जोकि एक Wireless Bluetooth Air Phone है मतलब कि Wireless Bluetooth Speaker है आपके पास Wireless Air Phone हो यह फिर Wireless Air Buds हो तो भी आपर चिलेगा तो दोस्तों सबसे फिल आपको क्या करना है सिंपल आपको जाना है Bluetooth को On करना है और Bluetooth को On करने के बाद जो भी आपका Wireless Air Phone हो, Wireless Air Bud हो यह फिर Wireless Speaker हो सिंपली आपको उस DOS के पर Connect करके रखना है तो Wireless Air Phone मतलब कि Bluetooth Speaker Connect होने के बाद आपको नीची के तरफ से जो 3.5mm वाला जो वायर्ड एरफोन यह फिर आपको वायर्ड एरफोन को भी Connect करना है तो सिंपली अपकर क्या करना है उसको Enable करना है और Enable करने बाद उसे आपको नीची के तरफ से देशाद आपको तीन ओप्शन देखने को मल जाते है Wireless Air Phone है उसके बाद वायर्ड एरफोन है और फोन स्पीकर है लेकिन तो आप एट टेम दोनों यह पर चला सकते हैं एरफोन है दोन यह पर कनेट हो चुका इसके बाद आपको जो भी आपने Music Player को लगाना या फिर उसके बाद Movies को यह पर देखना या फिर वीडियो ओडियो या फिर यूट्यूब के साथ कौन सब आपको गाना प्ले करना है तो आप प्ले करने के साथ साथ आप आसनी से अपर Bluetooth Speaker और जो एरफोन है दोनों भी आपर आसनी से सुन सकते हैं तो दोसर इस प्रकर से आपर देखने वारलेस एरफोन या फिर वायरड एरफोन दोने आपर देखने ओडियो मोड आप आसनी से को एक लेटेश ट्रिक भी देखने को मज़ेगा तो दोसर आज के इस वीडियो में मैं आपको बस ही छोटा सा फीचर लेकिन या बहुत इंफोन फीचर्स के बार में बात करने वाला था तो दोसर वीडियो पसंद आ गयती है और लाइक और शेर जरू कर दीजे और फिर मिलेंगे कुछ ऐसे ही इंट्रेस्टिंग विडियो के साथ तब तक के लिए थैंक यू बाबाई टेक केर